Hello friends, this is Pankaj, welcome back in my channel Pankaj Edutech. दोस्तों यहाँ पर आपने Ctet एग्जाम दे दिया होगा और दोस्तों आपने अपने अपने रिजल्ट देख लिए होंगे। यहाँ पर दोस्तों आपने यूपी टेट का एग्जाम दिया होगा तो दोस्तों उसका रिजल्ट अभी आया नहीं है, रिजल्ट आने वाला है, पंद्रह को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा ऐसा मतलब कहा गया है। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखते हैं रिजल्ट कब जारी कब जारी किया जाएगा, वो हम आपको ज़रूर बताते रहेंगे अपडेट वीडियो के माध्यम से। दोस्तों यहाँ मैं बात करता हूँ कि कितनी वैकेंसी आने वाली है अपने उत्तर प्रदेश में। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि आज न्यूज़पेपर में सैंतीस हज़ार पदों की बात करी गई है, जिसमें करीब असिस्टेंट टीचर, जूनियर टीचर और एलटी ग्रेड टीचर, ऐसे करके दोस्तों हर तरह की वैकेंसी जो कि शिक्षा विभाग से निकली हुई निकलने की बात करी गई है। तो दोस्तों यहाँ बात करते हैं कि कितनी वैकेंसी आएगी प्राइमरी लेवल की आ, और जूनियर की। दोस्तों यहाँ पर आपको पता है कि जैसे ही लोगों ने लखनऊ में जाकर के धरना प्रदर्शन किया था वैकेंसी को लेकर के एग्ज़ाम इलेक्शन सॉरी इलेक्शन होने से पहले, तो दोस्तों वहाँ पर सरकार द्वारा बताया गया था कि हम सत्रह हज़ार वैकेंसी जारी करने वाले हैं, लेकिन ये जो है आ, इलेक्शन बाद होगा। दोस्तों यहाँ पर सत्रह हज़ार वैकेंसी की जो है पुष्टि हो चुकी है, लेकिन बाकी वहाँ पर जो डिमांड थी लोगों की करीब सत्तावन हज़ार पदों की थी, पचपन हज़ार या फिर संतानवे हज़ार, सॉरी संतानवे हज़ार पदों की थी और पचपन हज़ार पदों की थी। अगर संतानवे हज़ार नहीं निकाल सकते तो कम से एटलीस्ट पचपन हज़ार वैकेंसी आप जो है आउट कीजिए। वहाँ पर ज्ञापन दिया गया था जो प्रदेश के अध्यक्ष थे और रजत सिंह, और बाकी दोस्तों वहाँ पर कोशिश करी गई थी, लेकिन वहाँ पर एक महीने के बाद लगातार धरना प्रदर्शन के बाद भी वहाँ पर कुछ भी आ, सुनने को नहीं मिला है। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दूं कि वैकेंसी को लेकर यहाँ पर बिल्कुल आप अस्वस्थ रहो। सत्रह हज़ार वैकेंसी की बात करी गई है, अगर आप यहाँ पर ज्ञापन देंगे फिर से कोशिश करेंगे, हो सकता है दस से पंद्रह हज़ार वैकेंसी इसमें इंक्लूड हो जाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ पद यहाँ पर मैं बताऊँ आपको कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार जो दो वैकेंसी हुई है, इनमें जो है कुछ पद जो है आरक्षण को लेकर मामला चल रहा था, रिजर्वेशन को लेकर के लोगों ने जो है पिछड़ा आयोग में और एस सी एस टी आयोग में जो है ज्ञापन दिया था, जिसके मद्देनज़र दोस्तों यहाँ पर योगी सरकार ने छः हज़ार के आसपास पद जो है फिर से निकाले गए थे कि जो उनका जो आ, जो जितने लोग इस आरक्षण से आ, उनका शोषण हो रहा था वो इससे जो है अपना फॉर्म भर के जो है अपना वैकेंसी फिल कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे में वैकेंसी की बात करूँ सिर्फ सत्रह हज़ार की बात करी गई है। दोस्तों यहाँ पर आपको प्रिपरेशन लगातार करनी है। अगर आपने सीटेट या फिर टेट पास कर लिया है तो आपको सुपर नेट की प्रिपरेशन करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई अपडेट आती है Ctet 2022 को लेकर के या फिर यूपी टेट 2022 को लेकर के, हालांकि यूपी टेट एक बार हो चुका है और साल एक वर्ष में एक एक बार ही कराने की बात करी गई है। सीटेट एक बार में दो बार कराया जाता है, एक जुलाई के महीने में, एक दिसंबर के महीने में। दोस्तों जितने बच्चे यहाँ पर हैं जिनके कम नंबर आए हैं सीटेट में, वो बिल्कुल आप लोग इंतजार करो, कुछ ही मही, कुछ ही दिनों में, मतलब कि मार्च के एंड में या फिर first week of the April आपको सीटेट का Notification देखने को मिल सकता है। फिर इसके बाद आप वहाँ पर ऑनलाइन एक फॉर्म आपका जो है एग्जामिनेशन आपका जुलाई में हो जाएगा। इसके बाद एक दूसरा दूसरा फॉर्म दोस्तों दिसंबर में आएगा और उसकी परीक्षा जनवरी में होती है। तो इस तरह से एक साल में दो बार सीबीएसई बोर्ड जो है जारी करती है सीटेट परीक्षा के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई अपडेट होती है हम आपको अपने चैनल पर ज़रूर बताते हैं वीडियो के माध्यम से। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर हमारे चैनल पर आप नए होंगे तो मेरे चैनल से आप जुड़ जाइएगा। मेरा नाम पंकज, आप Pankaj Edutech. जय हिंद।